नमस्कार, स्वागत है आपका जनता जंक्शन के स्पेशल सेगमेंट What's Trending में और मैं हूं आपके साथ सौम्या राठी। आज What's Trending में हम बात करेंगे कि पूर्व पॉर्न स्टार मिया खलीफा के होश लौट आने के नारे क्यों लगाए जा रहे हैं, मिया खलीफा ऐसे कैसे बेहोश हो गई थी और उनके वापस होश में आने के नारे United Hindu Front के लोग क्यों लगा रहे हैं। इसके बाद बात करेंगे कि कंगना रनौत ट्विटर को ही बैन करने की धमकी क्यों दे रही है। फिर चर्चा होगी कि रिहाना की वो वायरल तस्वीर जिसमें वो पाकिस्तानी फ्लैग के साथ पोस्ट कर रही हैं, उस तस्वीर के पीछे की सच्चाई क्या है। इसके बाद बात करेंगे उस वीडियो की जिसमें एक आदमी गाजीपुर बॉर्डर के पास लगे बैरिकेड्स के पास सड़कों पर लगी कील को हटाते हुए नजर आ रहा है। क्या बैरिकेडिंग हटाई जा रही है? अंत में चर्चा होगी उन हैशटैग्स की जो आज ट्विटर पर ट्रेंड कर रही हैं। शुरुआत करते हैं United Hindu Front के लोग मिया खलीफा के होश वापस आने के नारे क्यों लगा रहे हैं। दरअसल पूरा मामला सिर्फ और सिर्फ गलत गूगल ट्रांसलेशन का है। जी हाँ, यकीन करना मुश्किल है मगर सच्चाई यही है। आपको याद दिला दें कि मिया खलीफा ने किसानों के प्रति अपना समर्थन दिखाते हुए एक ट्वीट किया था। ट्वीट पर नाराजगी जताते हुए United Hindu Front के लोगों ने उनके खिलाफ नारेबाजी की, जिसमें लोग ग्रेटा थनबर्ग की तस्वीरों के साथ भी नजर आए थे। मसला अब ये हो गया कि लोग कहना चाह रहे थे मिया खलीफा होश में आओ, मगर मगर बात अंग्रेजी में बोली जानी थी तो कॉमन सेंस की जगह गूगल translator का इस्तेमाल किया गया और गूगल ने मिया खलीफा होश में आओ को बना दिया मिया खलीफा रिगेन्स कॉन्शियसनेस, जिसका मतलब निकलता है मिया खलीफा को फिर होश आ गया है। नारेबाजी के नाम पर मजाक हो गया। बताइए, इस ट्रांसलेशन एरर की जानकारी मोहम्मद जुबैर ने दी थी। मिया खलीफा ने इस पर प्रतिक्रिया देते हुए लिखा है कि हाँ, उन्हें वापस होश आ गया है, आपकी फिक्र का शुक्रिया, हालांकि उसकी जरूरत नहीं है, मैं फिर भी किसानों के साथ ही खड़ी हूँ। Moral of the story is Google translator के साथ कॉमन सेंस का इस्तेमाल करना बिल्कुल ना भूलें। अब आ जाते हैं कि कंगना रनौत ट्विटर को ही बैन करने की धमकी क्यों दे रही है। कल भी हमने आपको बताया था कि ट्विटर ने कंगना रनौत के कुछ ट्वीट्स डिलीट कर दिए हैं। कंगना के एक ट्वीट में उन्होंने क्रिकेटर्स की तुलना कुत्तों से कर दी थी और वहीं एक और ट्वीट में उन्होंने यूएस को लेकर टिप्पणी भी की थी। ट्विटर ने कार्रवाई के बाद पहले तो कंगना के कंट्रोवर्शियल ट्वीट्स को डिलीट किया, उसके बाद ट्विटर ने कंगना को चेतावनी भी दी है कि अगर वो इस तरीके से ट्वीट्स करती रहेंगी तो उनके अकाउंट को परमानेंटली डिलीट कर दिया जाएगा। कंगना रनौत ने इसे लेकर ही ट्विटर को बैन करने की धमकी दे दी है। उन्होंने लिखा है कि चीन के हाथ की कठपुतली ट्विटर मेरा अकाउंट सस्पेंड करने की धमकी दे रहा है, जबकि मैंने किसी नियम का उल्लंघन नहीं किया है। आगे उन्होंने धमकी दी कि याद रखिए, जिस दिन मैं जाऊंगी सबको साथ लेकर जाऊंगी।
बिल्कुल चीनी टिकटॉक की तरह तुम भी बैन हो जाओगे। हालांकि Twitter ने कंगना रनौत के इस ट्वीट को भी डिलीट कर दिया है। चलिए बढ़ते हैं हमारी अगली ट्रेंडिंग खबर की तरफ। जब से रिहाना ने किसान आंदोलन को लेकर ट्वीट किया है, ऐसा लग रहा है भारत में उनके ही खिलाफ मोर्चा खोल दिया गया है। इसी हबब के बीच में रिहाना की एक पाकिस्तानी फ्लैग के साथ तस्वीर वायरल हो रही थी। इस वायरल तस्वीर को भाजपा के एक नेता अभिषेक ने ट्वीट करते हुए लिखा है, चमचों की नई राजमाता। भारत और पड़ोसी मुल्क के रिश्ते कैसे हैं उसे मद्देनजर रखते हुए रिहाना का उस मुल्क के झंडे के साथ नजर आना अपने आप में बड़ा बवाल बन गया था। मगर फिर तस्वीर की सच्चाई सामने तब आई जब आईसीसी के 2019 के ट्वीट को शेयर करना शुरू किया गया। आईसीसी के उस ट्वीट में रिहाना उसी पोज में बिल्कुल उसी स्टेडियम में नजर आ रही हैं, फर्क है तो बस फ्लैग का। असली तस्वीर में रिहाना ने वेस्ट इंडीज का फ्लैग दे रखा है। शायद ऐसे ही फोटोशॉप टैलेंट की वजह से कहा जाता है don't trust everything that's viral on the internet. कुछ ऐसे ही एक वायरल वीडियो ने किसान आंदोलन को लेकर कुछ भ्रम फैलाना शुरू कर दिया था। वीडियो गाजीपुर बॉर्डर के पास लगे बैरिकेड्स की है। वीडियो में एक शख्स रोड पर लगाए गए कीलों को निकालता हुआ नजर आ रहा है। बस फिर क्या था, लोगों ने यह कहना शुरू कर दिया कि पुलिस वहां से बैरिकेडिंग हटा रही है। खबर इतनी तेजी से फैलने लगी कि दिल्ली पुलिस को इसे लेकर सफाई देनी पड़ी और फिर उन्होंने बताया कि कीलों को बस ठीक तरीके से फिर से लगाया जा रहा है, उन्हें हटाया नहीं जा रहा। अब अंत में चर्चा कर लेते हैं कि Twitter पर आज क्या ट्रेंड कर रहा है। अलग-अलग देश के सेलिब्रिटीज के किसानों के समर्थन में ट्वीट करने के बाद से Twitter पर हैशटैग्स का ट्रेंड बदलता गया है। Twitter पर आज hashtag farmers are India trend कर रहा है। इस हैशटैग के साथ जो ट्वीट्स किए जा रहे हैं उनमें बॉलीवुड के अभिनेताओं का मजाक तो उड़ाया ही जा रहा है, मगर साथ ही भारत सरकार पर भी निशाना साधा जा रहा है। एक ट्वीट में एक तरफ रिहाना की एकदम क्वीन पोज में तस्वीर है और दूसरी तरफ बॉलीवुड अभिनेता और अभिनेत्रियों की तस्वीर का एक कोलाज लगाया गया है। दोनों ही तस्वीरों के ऊपर लिखा है सेलिब्रिटी, मगर खेल बस स्पेलिंग्स का है। रिहाना के साथ सेलिब्रिटी को जो स्पेलिंग लिखी गई है वो बिल्कुल सही है, मगर बॉलीवुड सेलेब्स के ऊपर जो लिखा गया है उसमें स्पेलिंग को एस ई डबल एल से शुरू किया गया है, मतलब बेचना। एक और ट्वीट है जिसमें अटैच की गई है एक तस्वीर जिसमें नरेंद्र मोदी, निर्मला सीतारमन और मुकेश अंबानी पूल साइड फन करते हुए नजर आ रहे हैं और उनके ठीक बगल में एक किसान डूब रहा है, मगर उन्हें कोई फर्क पड़ता नजर नहीं आ रहा। तस्वीर के साथ लिखा गया है, आप किसी की परिस्थिति के बारे में नहीं जानते, इसीलिए किसानों का समर्थन करें। तो ये थे कुछ ऐसे मुद्दे जो आज दिन भर सोशल मीडिया पर चर्चा का विषय रहे। इस सेगमेंट में अगली मुलाकात अब सोमवार को होगी and we will once again update you with what's trending. अगर आप हमें Facebook पर देख रहे हैं तो जनता जंक्शन के पेज को लाइक और शेयर जरूर करें। अगर आप हमें Youtube पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमारी टीम से Instagram और Twitter पर भी जुड़ सकते हैं। आपकी स्क्रीन पर इस वक्त जो जानकारी दिखाई दे रही है, आप उसकी मदद से डोनेशन के रूप में हम तक अपना सहयोग पहुंचा सकते हैं। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। मैं हूं सौम्या राठी, कैमरे के पीछे हैं वरुण झा और आप देख रहे हैं Janta Junction.